कांग्रेस इंटक प्रदेश सचिव दिलीप तिर्की, यूथ कांग्रेस के जिला उपाध्यक्ष सुदीप नायक एवं स्माइल किरकेट्टा ने कुरडेग प्रखंड के भलमंडा गांव का दौरा कर ग्रामीणों के कई समस्याओं से अवगत हुए। इस दौरान महिलाओं ने बताया कि राशन के लिए बहुत दिक्कत हो रही, क्योंकि इतनी ऊंचाई से नीचे और दूर बुजुर्गों को जाना पड़ता है, जिस कारण बहुत समस्या होती। साथ ही राशन में कटौती की शिकायत करने पर भी कोई भी सुनवाई नहीं होती। एक महीना राशन मिलता और दूसरा महीना मिलता ही नहीं। घटियाम्बा में लगभग 22 परिवार रहते हैं, लेकिन किसी के घर तक बिजली नहीं पहुंची है। गर्मी मौसम आने वाला है, गांव इतनी ऊंचाई पर है और पीने का पानी के लिए बहुत दिक्कत होती है। आंगनबाड़ी संचालिका ने बताया कि केंद्र में पानी की कोई सुविधा नहीं है, मरामती की बहुत जरूरत है, लेकिन कई बार लिखित देने के बाद भी कुछ नहीं हो रहा। मौके पर दिलीप ने कहा कि इतनी सुंदर जगह में बसा ये गांव है, यदि सुविधाएं उपलब्ध हो जाए तो ये गांव जिले में एक उदाहरण जैसा बन सकता है। बिजली के लिए कार्यपालक से बात कर जल्द बिजली बहाल कराऊंगा।
हम कुरडेग के भालमुंडा क्षेत्र में गए थे, जो अत्यंत ही सुदूर है और ये जो हमारा Simdega ज़िला है उसका वो अंतिम बॉर्डर है और उसके वो काफ़ी ऊंचाई पहाड़ियों पर बसा हुआ क्षेत्र है। और वहाँ पर जैसे कि ग्रामीणों ने, खासकर महिलाओं ने मुझे बताया कि वहाँ पर राशन लेने के लिए उन लोगों को काफ़ी तकलीफ़ है। बड़े बुजुर्ग हैं, बूढ़े हैं, उन लोगों को काफ़ी दूर नीचे आकर के राशन लेकर के जाना पड़ता है। और दूसरा चीज़ है कि एक महीने उनको राशन मिलता है तो दूसरे महीने राशन डीलर के द्वारा कहा जाता है कि इस महीना का आपको राशन नहीं मिलेगा। दूसरा चीज़ है कि उन्होंने बताया कि जैसे अभी आने वाला समय में हमारा गर्मी का मौसम आने वाला है और वहाँ पीने के लिए बहुत ही तकलीफ़ है। कई एक घरों में जहाँ पर 25 परिवार हैं, 20 परिवार हैं, ऐसी जगहों में बिजली अभी तक नहीं पहुँची है। ये सारी मूलभूत सुविधाएं हैं। और एक जो हमारे आंगनबाड़ी सेविका हैं, उन्होंने बताया कि आंगनबाड़ी केंद्र में ना चापाकल है और ना ही किसी तरह का कोई सुविधा है, बहुत ही जर्जर स्थिति में है। तो इस तरीके से वहाँ भालमुंडा क्षेत्र का हमने दौरा करने के अंतर्गत हमने पाया कि लोग वहाँ बड़े ही कष्ट और तकलीफ़ में हैं। हमने उन्हें आश्वासन दिया है और जहाँ तक हमारा प्रयास होगा हम प्रशासन से बात कर उनके लिए उपयुक्त सुविधाओं का बंदोबस्त करेंगे और शीघ्र।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।